फूले के फ्रेक्चर के बाद कौन सी टॉप एक्सरसाइज करें सबसे बेस्ट एक्सरसाइज गारंटेट कहता हूँ आप नॉर्मल लाइफ जीना स्टार्ट कर देंगे अगर इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपकी जिंदगी पलट सकती है और पहले की तरह आप हो जाएंगे अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो टोटल हिप रेप्लेस्मेंट सर्जरी तीन से बारा महीन यानि त्री टू ट्वल मंथ तक कौन सी एक्सरसाइज करें आफ्टरन ट्वल बीक ठीक है तो इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि हम ज हम पहले की तरह है नॉर्मल हो शकें और चल सकें, सागिल चला सकें, दोड़ सकें ये सारा क्यों मेरा इपges रहा है इस वीडियो में तो इसके लिए लाग आपको पहले बता दून एश्में हमारा जो हिपको करने का और हमारा बैलन्स करने का जो हिपको और हमारा जो है वीडियो में करेंगे सैक्लिंग बगारा तो इस वीडियो को पूरा अश्यक देखना तो गरंटिट कहता हूं आप इस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारा फाइदा उठा पाएंगे तो चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिके के जो है तीन महीने तक हम कौन सा आज सजीर हुई तो आज को हम तीन महीने तक कौन से एक्सेसाइज कर सकते हैं यानि कि 0 to 12 वीक तक तो मैंने उस पे पूरी स्रीज बनाई है तो आप उन वीडियो को आई बटन पर जाके देखना उनमें आपको अच्छी खासी इंफरमेसन देखनेों को मिलेगी कौन कौन से एक्सेसाइज हम जो है total hyper placement ती एचार में कर सकते हैं तो इस वीडियो को गौर कीजिएगा और चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं कर सकते हैं एक साल तक के लिए जो है आपके बारा महीने के लिए आपको इसके द्वारा करना है तो सबसे पहले मैं इसको बांद देता हूं और इसको बाद एक्सराइज को रिपीड करता हूं तो फ्रेंड मैंने बेट कफ को बांद लिया है मैं पहले एक्सराइज को स्टार् 3 pyro ven ever hold करेंगे five seconds तक फिरम डाउन करेंगे, और हम इस विडियो Given exercise करेंगे सब के repetition हमको बड़ा देने हैं यानि कि हमको जीड लेके तक खोर tourism करनी तक आप अपने इसाब से कर सकते हैं ठीक है और आपको जो 15 second तक जो है आपको 5 to 10 second तक hold करना है और इसके बाद आपको जो है आपके 4 side लगाने के बाद 10-10 के repetition रहेंगे ठीक है तो आप 10-10 के repetition इसकर के बना सकते हैं एक यहाँ पर hold किया 5 second फिर डॉन कर लिया अब बेट भी थोड़ा भारी है आपको थोड़ा सा अलग तरह का feel होगा तो इसके तरह हमको 10 times ऐसे कर लेते हैं और इसके हम 4-5 side में इसकर करके बना लेते हैं करेंगे अब इसके बाद दूसरी exercise की तरफ चलते हैं तो दूसरी exercise हमको side से late जाना है अगर late के करते हैं तो सारी exercise best होंगे गलत करते हैं तो आप कभी कमर को जुकाएंगे तो कभी कमर को पीछे करेंगे तो इसलिए मैं late के आपको बताऊँगा जो कि आप bad पर ही सारी exercise को कर सकते हैं तो second exercise में आपको पैर को उपर की और राइस कर ले आना straight पैर को और फिर हमको डॉन कर लेना है फिर हमको उपर ले जाना है फिर हमको डॉन कर लेना है इसमें हमको five second तक उपर hold करना है एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर डॉन कर लेना है फिर हमको उपर ले जाना है फिर हमको five second तक count करना है एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर हमको relax तो हमको यह exercise करनी है, तो हम यह दूसरी exercise होगे, इसके भी हमको 10 repetition हमको कर लेने हैं, और हमको 4-5 set हमको बना लेने हैं, अब हम चलते हैं तीसरी exercise की तरफ जो की बहुत best है, हमारी 8 exercise इस वीडियो में होगी, तो समय पहले में आपको include, अब जो तीसरी exercise को करता हूँ, तो हमारी ही रहेगी, hip bridge exercise, तो hip bridge exercise को करने के लिए सबसे पहले हम इस तरह से करेंगे, और मैं थोड़ा सा नीचे आयाता हूँ, आपको दिखने में थोड़ा clear हो जागा, और फिर हम इस तरह से करेंगे, तो हमको यह हमारे count करने के लिए, हमको यहाँ पर hold करना है, यहाँ पर रोक के बटक को और five seconds तक count करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर हमको don कर देना है, इसके हमको चार से पास से हमको कर लेने है, आप अपने हिसाफ से करेंगे, तो हमको दिन में दो बार करनी है, शुबह और शाम, आपकी recovery अच्छी होगी, सुबह शाम आप करेंगे, शुब शाम लगाएंगे, तो हमको इस तरह से शुबह शाम में आपको कर लेना है, अब हम इसको जो है, ऐसी repeat कर सकते हैं, आप हम इसको जो एकसराइज की तरफ चलते हैं, खोट अक्सराइज बहुत बैस्ट है, तो फोत एकसराइज को करने के लिए, सबसे पहले, आपको बता तो आपको जीना चाड़ना है जीना चाड़ने का बार-बार प्रयास करें जीना चाड़ने का चाही तरीका क्या हो ता ऑप पिछले पार्ट-फाइब में आप देख सकते हैं वो मैंने आलल डेडी बना रखा है आप इबटन पे आके आप उस फिर रिज्प करेंगे यह दौन सब्सक्राइब अगर आपको बेट बांगे ज्यादा भारी लग रहा तो पिर बेट को हटा भी सकते हो ठीक है आपको जो 3-2 12 मन्त तक आपको जो है यह exercise को repeat कर सकते हो इसके बाद हम चलते 7 exercise की तरफ जो की बहुत best है तो प्रॉल leg में लेट जाना है और हमारी यह affected leg है तो इस affected leg को तो इस affected leg को ऐसे करके आप कर सकते हैं hip extension hip extension करने के लिए आपको 10 repetition ऐसे कर लेने है और हमको जो है 3-5 set हमको इसके बना लेने है तो हमको इसके counting कर लेनी है 1-2-3-4-5 यहाँ पर hold फिर relax फिर हमको 1-2-3-4-5-6-7-8 फिर relax हमको ऐसे करके 3-5 set बना लेने है फिर हमको जो है next exercise करेंगे तो इस exercise को करने के लिए आपके सही भी यही है अब इसमें यह ना करें कि आप ऐसे करके घूम के करें ऐसे करके तो यह गलत हो जागा बिल्कुल सीधा लेते हैं फिर इसके बाद हम इसको करते हैं ऐसे तो ख़ड़ाओ के करेंगे तो इसे mistake हो सकती है लेकिन लेट के करेंगे तो आपको best रहेगा कि आप ऐसे ही करें अब नमबर एथ exercise की तरफ चलते हैं जो कि इसके लिए काफी यादा benefit पहुचाएगी तो वो है आप लेट के cycling कर सकते हो अगर cycle नहीं है तो आप ऐसे ही कर सकते हो लेक को चला सकते हो दोनों लेगों में बेट बान सकते हो चाहें तो आप affected leg नहीं बाने और इसके बाद हमको cycling ऐसे करनी है अब इसके बाद मैं आपको चलाऊँगा जो है चलने के एक तरीका बताऊँगा इस वीडियो में जो की बहुत जाना benefit पहुचाएगा वो आपके लिए होगा चलने के लिए सबसे best तरीका तो आपके चलने के लिए best तरीका आपके लिए यही रहेगा पहले आपको ऐसे चलना है जैसे माली मैं हाँ से चलके आपको दिखाता हूँ फिर आपको ऐसे करके चलना है फिर ऐसे करके फिर आप ऐसे करके चल सकते हैं पैर उठा के फिर आप ऐसे करके चल सकते हैं फिर इसके बाद हम ऐसे करके चल सकते हैं फिर हम इसके बाद ऐसे चल सकते हैं यह तो हो गया side से चलना ठीक है फिर हम नॉर्मल ऐसे करके चलेंगे फिर हम नॉर्मल ऐसे करके चलेंगे फिर हम नॉर्मल ऐसे करके चलेंगे तो हमें ये चलने की आदत में जो है हमको ऐसे करके डाल लेना है तो हम नॉर्मल चलने के लिए गेट ट्रेइनिंग में आपके लिए बहुत बैस्ट रहेगी अब आप इसके बाद जो है और भी चुछ से एक्सेसाइज कर सकते हो ठीक है तो आप इस तरह से हो गई अब आपको लिए बहुत बैस्ट एक्सेसाइज बताऊंगा वो आपके लिए रहेगी एक रजिस्टेंस ट्यूब के द्वारा तो फ्रेंड्स आप लोग अब जो है आपके लिए और बैस्ट एक्सेसाइज करने के लिए टॉप टैन भी एक्सेसेज में इंक्लूड कर देता ह जो कि थारवेंड के दोरा होजाएगी और इस ट्रेंस ट्यूप के दोरा तो इसको आप दीख रहोंगे कितने हैं अगर सबको मिला के करोगे तो बहुत हाड हो जागा आपके एसाप से लेकिन आपको स्टार्टिंग में एक या दो ऐसकर के डाल लेने हैं इस पैर में कुछ इ और फिर हम इसको जो है इस तरह से करेंगे आप अपने हिसास से स्टेंस ट्यूब को इसमें डाल सकते हो फिर हम इससे इस तरह से कर सकते हैं अब इसमें इस fulfilled हैं कि आप एसे रोटेट करें शीदा पैसे करनेंगे आपको करनी है त्यश्य बहुत बैस्ट होगी आपको ये 10-15 बार ऐसे-से करके कर लेना है और अगर ये काद रखेंगे इसमें light माली मैं इसमें कम करता हूँ अब मैं yellow वाली करता हूँ तो अब मैं देखेंगे आपकी और वे इस पे जो बढ़ा पाऊँगा देखिए इसके द्वारा अब इसको आप इस तरह से करेंगे तो आपकी रिकबरी बहुत अच्छी होगी तो आप इस तरह से अपने थारेवेंट को भी इंकलूट कर सकते हैं अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो इसका link में description में दे दूँगा आप इसको आशानी से जोगा पठेश कर सकते हैं तो इस तरह से आप थारेवेंट से बहुत सारी exercise कर सकते हो अगर इस पर आप exercise देखना चाहते हैं इससे कौन कौन से कर सकते हैं पूरी body workout कर सकते हो daily need के लिए तो आप इसके लिए आप आई अटन पर आगे वीडियो को जरूर देखना तो हाला कि आप पूरी playlist को छेक करिएगा अगर आपको कोई समश्या है तो और मैं वैसे आपको बता दूँ टोटल hip replacement की जो है ये 6D exercise थी जो exercise की वीडियो थी मैंने आपको बताया कि आप इसस तरह से अपनी exercise को करके अपनी hip को बापस recovery तक ला सकते हो इसके बाद भी अगर आपको कोई mistake या कोई दिक्कत होती ही तो आप मेंनों comment section बताइएगा और आप फीजियो थेरपिस्ट को दिखा सकते हो और मैं आपको बता दू कि आप total hip replacement के बाद जो है बहुत सारी exercise होती है जिनको मैंने इस वीडियो में कबर ना किया होगा तो आप आप आई वेटरन पर आके उन वीडियो को ज़रूर देखना पूरी playlist बना रखिए surgery के बाद जो है पूरा प्रोग्राम बनाया है उस प्रोग्राम को देखने के लिए आप आई वेटरन पर आके देखी विल्कुल निसुलुक है तो उसका कोई चार्ज नहीं है आप जाके आप आचानी से देखी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक चैनल पर पहली बार आए हो तो चलो को सब्सक्राइब कर देना फ्राइन की बहुत मेनत लगी है पूरी सिरीज बनाने में और आपका कुछ भी नहीं जाएगा लाइक और सब्सक्राइब करने में और मैं आपको उता दूम उस्तों जुड़ने के लिए इस्टाग्राम फिर्शूप को फॉलो कर लिए सबका लिंक डिस्करप्शन मिलेगा और टेलीकराम गुरूप का भी मलता हूं किसे न वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाई